हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज हम mock test hindi से संबंधित लेके आए हैं और ये लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित होंगे आज के सारे प्रश्न, और सभी प्रश्नों को विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ बताएंगे, तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के ये सेशन। पहला प्रश्न है, निम्न में से विवृत स्वर का उदाहरण कौन सा है? तो पहले आपको जानना पड़ेगा कि विवृत स्वर कहते किसको हैं। तो देखिए, एक होता है संवृत स्वर, एक होता है विवृत स्वर, एक होता है विवृत, विवृत स्वर, एक होता है संवृत स्वर। इसके अलावा भी होता है अर्ध संवृत, अर्ध विवृत। तो पहले इन दोनों को आपको समझिए, बिल्कुल आसान भाषा में सब ट्रिक बताएंगे इसका, ताकि आप लोग को याद रहे। विवृत स्वर में ना, जो आपका मुंह है, किसी भी वर्ण का अगर आप उच्चारण कीजिएगा, अगर आपका मुंह अधिक खुलेगा, लिख देते हैं यहाँ मुंह, मुंह अधिक खुलेगा, मुंह अधिक खुलेगा तो समझ लीजिएगा वह स्वर विवृत स्वर होगा। जब आपका मुंह कम खुलेगा, जो आपका मुंह है वो कम खुलेगा, कम खुलेगा, कम खुलेगा तो वह स्वर हो जाएगा संवृत स्वर। I hope आप ये समझ गए होंगे। आप खुद बोलिएगा, अगर कोई भी वो मतलब वर्ण है उसको बोल के पहले देखिए। अगर आप बोलते हैं, अगर आपका मुंह कम खुलता है तो समझ लीजिएगा वह संवृत स्वर होगा। जब आपका मुंह अधिक खुलता है तो वह विवृत स्वर होगा। ऑप्शन देखिए क्या क्या दिया ऑप्शन में, तो पहले हम बोल के देखते हैं। हर्षई, दुर्घेई, हर्षऊ, ये जो तीनों वर्ण को अगर बोलिएगा ना आप, आपका मुंह कम खुलेगा, हर्षई, दुर्घेई, हर्षऊ। लेकिन जैसे ही आप आ पे आइएगा, आ, तो आपका मुंह बहुत अधिक खुलेगा, आ, हाँ, दोनों होंठ अधिक खुलेगा। हम बोल दिए हैं विवृत स्वर किसे कहेंगे, जब मुंह अधिक खुलेगा। तो हर्षई, दुर्गई, हर्षई में मुंह उतना नहीं खुलता, कम खुलता है, इसलिए ये तीनों हो जाएगा संवृत स्वर, इसमें मुंह कम खुलता है। आ में मुंह अधिक खुलता है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा आ। आ ये विवृत स्वर है। तो मुझे उम्मीद है आप ये कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे कि विवृत स्वर का किसे कहेंगे, संवृत स्वर किसे कहेंगे। जिसमें अधिक मुंह खुलेगा विवृत, जिसमें कम मुंह खुलेगा संवृत। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द आपको बताना है कि चारों में से तत्सम शब्द कौन सा है। ऑप्शन में दिया है चंचू, हम्म, साथ, सच, आग। आपको तत्सम चुनना है, ठीक है, तत्सम शब्द चुनना है। तो देखिए, साथ, सच, आग, ये तीनों तद्भव है। किसका तद्भव है उसको हम लिख देते हैं। आग, आग है किसका तद्भव है? आग अग्नि का है, पता होगा आपको, अग्नि तत्सम है, इसका तद्भव आग। उसी तरह सच है, सच, सच ये तद्भव है, लेकिन इसका तत्सम हो जाएगा सत्य, सत्य तत्सम, इसका तद्भव सच। सात है तो सात तो तद्भव हो गया, इसका तत्सम क्या हो जाएगा सप्त, सप्त। तो यहाँ से जो तीनों दिया था सात, सच, आग, ये तीनों तद्भव था, इसका तत्सम क्या क्या है उसे हम बता दिए। सात का तत्सम सप्त, सच का सत्य, अग-, आग का अग्नि। लेकिन आपको तत्सम चुनना था तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा चंचू। ये चंचू वर्ड तत्सम है, इसका तद्भव क्या होगा? तो इसका तद्भव होता है चंचू का तद्भव जो होता है चोच होता है। क्या होता है? चोच। चंचू का तद्भव चोच होता है, तो इसीलिए इसका आंसर ऑप्शन ए हो गया। तो चारों वर्ड का याद रखिएगा, तत्सम तद्भव। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द चुनना है। इससे पहले था प्रश्न तत्सम को चुनना था, अब तद्भव को चुनना है। ऑप्शन में दिया है नभ, कर्ण, फूल, अश्रु। तो पहले हम इसका आंसर बता देते हैं, बाकी इसके अलावा जो वर्ड है उसका भी तत्सम तद्भव दोनों जान लेंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, फूल। फूल ये तद्भव है। फूल कैसा शब्द है? तद्भव है, लेकिन इसका तत्सम क्या होगा? सबको पता होगा, पुष्प। फूल तद्भव है, इसका तत्सम पुष्प होगा ना, पुष्प। पुष्प ये तत्सम है, इसी का तद्भव फूल हो गया। अश्रु, अश्रु क्या है? ये भी तत्सम है, इसका तद्भव क्या होगा? अश्रु का आंसू, अश्रु क्या होगा? आंसू होगा। कर्ण, कर्ण का कान जानवे करते होंगे, कर्ण तत्सम है, इसका तद्भव कर्ण हो जाएगा। और नभ, नभ का तद्भव क्या हो जाएगा? नव। नभ का क्या हो जाएगा? नव। तो देखिए नव, कर्ण, अश्रु ये तीनों तत्सम था, इसका तद्भव बता दिए, नभ का नव, कर्ण का कान, अश्रु का आंसू। बाकी ऑप्शन सी में दिया था फूल, जो कि तद्भव था, आपको तद्भव ही चुनना था, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया। अब फूल किसका तद्भव है? तो पुष्प का, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो एक लाइक भी कर दीजिएगा और सारे प्रश्न का पीडीएफ crazy Gs Adda के नाम से टेलीग्राम में चैनल है, वहीं पर आपको मिल जाएगा। प्रश्न है अशुद्ध वर्तनी का चयन करें। यहाँ से तो एक प्रश्न फिक्स करेंगे आपके एग्जाम में, शुद्ध वर्तनी अशुद्ध वर्तनी का चयन करना आपको, यहाँ पे इसमें अशुद्ध चुनना है। ऑप्शन में दिया संवर्धन उहापोह, अनाधिकृत यथेष्ट, प्रदर्शन षड्यंत्र, सूचीबद्ध बहुव्रीहि। यानी दो दो शब्द दिया है, आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन में दोनों शब्द जो है, मतलब किस ऑप्शन में अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द है उसी को आपको चुनना है। शुद्ध नहीं है, अशुद्ध है। हाँ, तो इसका आंसर क्या होगा? कौन सा ऑप्शन में दोनों शब्द गलत दिया है उसी को चुनना है। संवर्धन तो सही है, उहापोह ये भी सही है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट को यहाँ पे इसको गलत लगेगा, ये सही है। प्रदर्शन षड्यंत्र ये भी सही है, सूचीबद्ध बहुव्रीहि ये भी सही है। यानी कि ये तीनों ऑप्शन यानी कि ए सी डी तीनों में जो है ना जो दो दो वर्ड दिया है सारे वर्ड सही हैं, आपको अशुद्ध चुनना है, गलत चुनना है, रॉन्ग चुनना है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी में जो लिखा हुआ अनाधिकृत यथेष्ट दोनों वर्ड गलत है, ऐसे नहीं लिखा जाएगा, अनाधिकृत नहीं होता, अनाधिकृत नहीं होता है, यथेष्ट नहीं होता है, यथेष्ट। यहाँ ऑप्शन में पता है क्या था, यहाँ ऑप्शन में ठो था, यहाँ टाइपिंग में टो हो गया, यहाँ ठो कर दीजिए, ठो था ये, रुकिए रुकिए इसको मोटा कर देते हैं।
ये ठो था, ठीक है, टो नहीं था, टो तो हो जाएगा तो तब तो वो टो होगा, लेकिन यहाँ ठो दिया था, आपको गलत यहाँ दिया होता तब ना उसका आप सही कीजिएगा। तो यहाँ देखिए कलम को थोड़ा पतला कर लेते हैं। तो देखिए अनाधिकृत यथेष्ट दिया है, लेकिन ऐसे नहीं होता है, होता कैसे है तो उसको हम लिख देते हैं। अनाधिकृत नहीं होता, अनधिकृत होता, और नो होता, नो में आकार नहीं, और नो फिर ध हर्षिक, अनधिकृत ये होता है। इसका अर्थ क्या होता है पता है? इसका अर्थ होता है जिसे अधिकार ना मिला हो। उसके बाद यथेष्ट नहीं होता है, यथेष्ट ऐसे होता है, यो थो एक मूर्धन स्वाधा टो होता है, ठो नहीं टो होता है, जबकि यहाँ ठो दिया था, इसलिए गलत हो जाएगा। देख रहे हैं ना, छोटा छोटा लेटर जो है ना उसके कारण पूरा शब्द गलती हो जाता है। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। बाकी सही कैसे होगा, दोनों को लिख दिया, अनाधिकृत नहीं होता, अनधिकृत होता, यथेष्ट नहीं होता, यथेष्ट होता, टो होता है, ठो नहीं होता है। प्रश्न है निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? अकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है किसका? अकर्मक। तो देखिए एक होता सकर्मक, एक होता अकर्मक। इसको पहचानिएगा कैसे, हम बहुत ही आसान भाषा में बताएंगे जिससे आपको याद रहे हमेशा के लिए। सकर्मक, जिसे अगर आप प्रश्न पूछते हैं, अगर आपको आंसर मिल गया है तो समझ लीजिए सकर्मक क्रिया, हम लिख देते हैं सकर्मक क्रिया। एक होता अकर्मक, ठीक है। इसको कैसे माइंड में याद रखना आपको, अगर आप क्वेश्चन पूछते हैं, आंसर अगर आपको मिल गया, आंसर यहाँ A N S W E R, answer आपका अगर आपको मिल गया, आंसर मिल गया तो समझ लीजिएगा, यानी क्वेश्चन पूछते क्वेश्चन है, क्वेश्चन का आंसर मिल गया तो सकर्मक। अगर ये क्वेश्चन है इसका आंसर नहीं मिला, इसका आंसर आपको पूछने पर भी नहीं मिला, आंसर नहीं मिला तो समझ लीजिएगा अकर्मक क्रिया है। बस इसी कॉन्सेप्ट को आपको याद रखना है। क्वेश्चन पूछिएगा आंसर मिलेगा तो सकर्मक, क्वेश्चन पूछिएगा आंसर नहीं मिलेगा तो अकर्मक। अब आइए प्रश्न बनाइए, तुरंत बन जाएगा। जिस तरह देखिए ऑप्शन हम बी से शुरू करते हैं, कपिल आम खा, खाता है। कपिल क्या खाता है, क्वेश्चन पूछे कपिल को, कपिल क्या खा रहे हो, क्या खाता है, तो कपिल बोलेगा आम खाते हैं। यानी कि आप क्वेश्चन जो पूछे ना आपको आंसर मिल गया, तो ये यहाँ से हमको पता चल गया ये सकर्मक है, हमको सकर्मक नहीं हमको अकर्मक चुनना है, तो ये तो होगा नहीं। उसी तरह सी में है चेतन पानी पी रहा है, फिर चेतन को पूछेगा चेतन क्या कर रहा है, तो चेतन बोलेगा पानी पी रहा है, यानी कि आपका जो क्वेश्चन है उसका आंसर मिल गया, यहाँ भी आंसर आपका मिल गया, ये भी सकर्मक है। फिर डी में है सरोज नाटक देख रहा है, सरोज क्या देख रहा है, तो सरोज कहेगा कि हम नाटक देख रहे हैं, यानी यहाँ से यहाँ भी आपका आंसर मिल गया। तो जहाँ भी अगर क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा तो समझ लीजिएगा सकर्मक क्रिया है। तो यहाँ से एक ही ऑप्शन बचा, वह रात भर नहीं सोया, क्या इससे पता नहीं चल रहा है क्या मतलब कब सोया रात में, ये मतलब जो क्वेश्चन पूछे कौन सा क्वेश्चन पूछेगा आंसर क्या देगा आपको पता ही बताना है, ठीक है, नहीं आपका यहाँ से आंसर नहीं मिलेगा, तो इसलिए इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
वो कब सोया, तब बोलता कि हाँ रात, रात में सोए या दिन में सोए, तब आंसर मिलता। लेकिन यहाँ डायरेक्ट बोले वह रात भर नहीं सोया, <laughs> इससे तो आंसर का आप अगर कहेंगे ना आंसर मिलेगा तो आपको आंसर नहीं मिलने वाला है, तो इसलिए अकर्मक क्रिया हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये बाकी जो हम कॉन्सेप्ट है ना इसको आप याद रखिएगा, हाँ ना। अगर वैसे परिभाषा याद रखिएगा तो जिसमें कर्ता प्रधान है तो कर्ता, जिसमें जिस, जिस का फल कर्म पर पड़े सकर्मक, जिसका कर्ता पर पड़े अकर्मक, वो थोड़ा परिभाषा उसको याद रखिएगा। लेकिन ये जो हम बताए ना, अगर क्वेश्चन पूछेगा आंसर मिला सकर्मक, क्वेश्चन पूछेगा आंसर नहीं मिला अकर्मक। प्रश्न है जिसकी लाठी उसकी भैंस, यहाँ अंडरलाइन किया गया था लेकिन हम किए नहीं, यहाँ अंडरलाइन था। प्रश्न था जिसकी लाठी उसकी भैंस, रेखांकित पदों में सर्वनाम कौन सा है? आपको सर्वनाम बताना है, जो रेखांकित किया गया है जिसकी उसकी, इसमें कौन सा सर्वनाम है? संबंधवाचक, निश्चयवाचक, निजवाचक, पुरुषवाचक। पुरुष तो होगा नहीं, निज भी नहीं होगा, निश्चय भी नहीं होगा, क्योंकि जिसका लाठी है उसका भैंस है, यानी लाठी का संबंध भैंस से है, मतलब जिसका लाठी है ना और उसका भैंस ही है, तो संबंध बताता है, तो इसलिए इसका आंसर ऑप्शन ए, जिसकी उसकी में कौन सा सर्वनाम है तो संबंधवाचक। प्रश्न है प्रभा एक सुशील कन्या है, वाक्य विशेष से बताना है। वाक्य में जो विशेष है कौन सा है वो आपको बताना, विशेष से, विशेषण नहीं विशेष से। विशेष किसके किसे कहेंगे? जो विशेषण ना किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेष से कहते हैं। तो यहाँ प्रभा, प्रभा तो ये नाउन हो गया, ये तो होगा नहीं। अब कन्या एक, एक तो होगा नहीं। अब आप कंफ्यूज होइएगा सुशील होगा कि कन्या होगा, सुशील होगा कन्या। देखिए प्रभा कैसी कन्या है तो सुशील कन्या है, प्रभा कैसी कन्या है तो सुशील कन्या। ये सुशील यहाँ पे विशेषण है, सुशील क्या है? विशेषण। आपको विशेषण नहीं बताना, अगर विशेषण पूछता तो आपका आंसर हो जाएगा सुशील, लेकिन आपको विशेष से बताना है। तो ये विशेषण किसकी विशेषता बताता है? कन्या का। तो कन्या कैसी है? तो सुशील है, तो इसमें जो विशेष होगा वो कन्या होगा, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। यहाँ आप सुशील नहीं मार दीजिएगा, सुशील विशेषण हो जाएगा। जो विशेषण किसी संज्ञा या सर्वनाम का विशेषता विशेषता बतलाता है उसे हम लोग विशेष विशेष कहते हैं। तो यहाँ कन्या तो आपका नाउन हो गया ना, नाउन हो गया, संज्ञा हो गया। तो जो विशेषण, ये सुशील विशेषण है, ये विशेषण किसका विशेषता बतलाया? कन्या का, संज्ञा का। संज्ञा सर्वनाम का विशेषता बताने वाला विशेषण विशेष कहलाता है, इसलिए कन्या विशेष हो जाएगा। अगर विशेषण पूछता तो सुशील हो जाता। ये छोटा छोटा कॉन्सेप्ट है, इसको आपको याद रखना है। प्रश्न है दार्शनिक विशेषण मूल शब्द से निर्मित हुआ, किस मूल शब्द से निर्मित हुआ है दार्शनिक? दार्शनिक जो बना है किस मूल शब्द से बना? दार्श-, दर्शान से नहीं, दर्शक से नहीं, दार्शन से नहीं, दर्शन से। किससे? दर्शन का ही मूल शब्द था, लेकिन इसी से बना है दार्शनिक, दर्शन से दार्शनिक बना। बोले ना कि लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित सारे प्रश्न होंगे, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा।
प्रश्न है अक्ष शब्द का अर्थ नहीं है, अक्ष शब्द का अर्थ नहीं है आपको बताना है। तो देखिए ऑप्शन में क्या क्या दिया हुआ, धुरी, पहिया, पासा, ये तीनों अक्ष शब्द का अर्थ है। धुरी, पासा और पहिया, आंख भी है इसका अर्थ किसका, अक्ष का। आंख भी है, धुरी भी है, पहिया भी है, पासा भी है, आत्मा भी है, सारे जो वर्ड है अर्थ है अक्ष का अर्थ है। धुरी, पहिया, पासा, आंख, आत्मा। तो यहाँ इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा चावल। बहुत सारे कहेगा अक्षय है, अक्षत हम लोग डालते हैं, अक्ष नहीं होता अक्षत होता है। चावल का क्या होता है, अक्षत होता है, अक्षत, अक्षत का अर्थ चावल होता है, अक्ष का अर्थ नहीं होता, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन डी हो गया। बाकी तीनों जो था धुरी, पहिया, पासा, इधर आंख, आत्मा, ये पांचों है ना अक्ष का अर्थ है। चावल अक्ष का अर्थ नहीं है, चावल किसका अर्थ है, अक्षत का है, आप इसे याद रखिएगा। ये आज का लास्ट प्रश्न है, इस प्रश्न का आंसर को आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। प्रश्न बहुत आसान है कि भारतीय में कौन सा प्रत्यय है, प्रत्यय अंत में लगता है, स्वर पहले लगता है। तो भारतीय में ई प्रत्यय है, आ है, ये है, ये हर्षई वाला ये है कि दुर्घई वाला ये है, ये दोनों तो आप लोग पहले हटा दीजिएगा, यही दोनों होगा, हर्षई वाला कि दुर्गई वाला। जो भी इसका आंसर होगा टाइप करके आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था, सारे प्रश्नों को भी कॉन्सेप्ट के साथ बता दिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए तथा मेरा यूट्यूब चैनल crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुँच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, धन्यवाद। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।